अब B A B com B S C और एम ए एम कॉम करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्ड असाइनमेंट और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV college gate के सामने सिवान।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। हमारे साथ अभी मौजूद हैं पूर्व सांसद प्रभुनाथ सिंह के प्रवक्ता सुरेंद्र पांडे जी। सुरेंद्र जी से हम बात करेंगे कि सुरेंद्र जी, आ, अभी सबसे ज़्यादा इस ज़िले का ज्वलंत मुद्दा है दाहा नदी पुल, और दाहा नदी पुल के क्षतिग्रस्त हो जाने से लोगों की काफ़ी परेशानी बढ़ गई है। क्या आपका राय है इस पे, क्या कुछ सुझाव, क्या कहना चाहेंगे?
सबसे पहले सिवान के चर्चित ATN चैनल को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि सबसे पहले सिवान जिला का सबसे ज्वलंत समस्या के समाधान के लिए आप विभिन्न नेताओं से वक्तव्य ले रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं कहना चाहूँगा बिहार सरकार से और जिला प्रशासन से कि दाहा नदी का पुल अविलंब बनना चाहिए। दाहा नदी के पुल को खराब हो जाने से उत्तर प्रदेश और आने जाने में बहुत ही दिक्कत हो रही है, बहुत ही लोगों को सामना करना पड़ता है। सबसे पहले तो उस इंजीनियर को फांसी की सज़ा दे देना चाहिए जो पुल बनवाया है। बहुत कॉस्टली पुल बना था, आप बहुत आशा और विश्वास के साथ बना था कि वह पुल बहुत दिन कामयाब रहेगा, लेकिन बहुत दिन पुल कामयाब नहीं हो सका। उसकी जांच होनी चाहिए और जांच के पहले वो पुल अविलंब बनना चाहिए। अभी हम देख रहे हैं कि बबुनिया रोड पे लिखा गया है कि वैकल्पिक रास्ता से आप जाइए। अरे वैकल्पिक रास्ता कौन सा है? आप रामराज ओवर ब्रिज पर जाइएगा तो वो टूट जाएगा, वो भी कमज़ोर है। आपके बाईपास रास्ता भी खराब है। आखिर सिवान से उत्तर प्रदेश जाने के लिए कौन सा रास्ता है? हम जिला समाहर्ता अमित कुमार पांडे जी से जानना चाहते हैं और यह कहना चाहते हैं कि व्यक्तिगत रुचि लेकर दाहा नदी का पुल अविलंब बनाए। अभी देखिए हिंदुओं का पर्व है, महान पर्व है दीपावली, महान पर्व है छठ, वहाँ छठ पूजा होता है, दीपावली होता है। ऐसी स्थिति में वहाँ बांस घेर दिया गया है, अब पुलिस अपनी गुंडागर्दी कर रही है। तो इसके लिए तो आवश्यक है उस पुल को बहुत जल्दी बनाना। अगर पुल नहीं बनता है तो चेचरा बनाइए लोहा का दोनों तरफ से कि लोग आए जाए, कम से कम यातायात तो बात साइकिल और पैदल तो जाए कम से कम।
साइकिल और पैदल,
सरकार के पास पैसा हिले है, सरकार कह, कह रही है कि विकास हम कर रहे हैं, तो कहाँ है उसका विकास? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की धरती पर, डॉक्टर मजहरुल हक साहब की धरती पर, वहीं पर कोर्ट कचहरी है, वहीं पर डीएम साहब रहते हैं, एसपी साहब रहते हैं। एसपी साहब को हमेशा दाहा नदी पार कर कर जाना पड़ता है, वो कैसे जाते हैं?
आठ किलोमीटर होकर के लोग को जाना पड़ रहा है, चाहे अधिकारियों को।
ये तो बहुत दिक्कत है, इसी में ना छिनतई हो रही है, इसी में जो देहात में पड़ रहा है छिनतई हो रही है और लोग मारे जा रहे हैं, अपराध बढ़ गया है। इस पर तो ध्यान देना चाहिए। अब मैं तहे दिल से निष्पक्ष रूप से और दलीय भावना से ऊपर उठकर कहना चाहता हूं कि दाहा नदी का पुल अविलंब बने और वैकल्पिक व्यवस्था सबसे पहले किया जाए कि आने जाने का रास्ता सही हो जाए।
अच्छा, ये बताइए सुरेंद्र जी कि सत्ता में जो लोग हैं वो तो बिल्कुल शांत बैठे हैं, हालांकि कुछ लोग लगे हुए भी हैं, लेकिन अभी तक कोई धरना प्रदर्शन या उस एक कहा जाएगा कि सीवान का लाइफ लाइन उसे कहा जाता है, उसके लिए कुछ नहीं किया। और साथ ही साथ सत्ता के साथ साथ दो जो विपक्ष में बैठे हैं, ये लोग भी चुप्पी साधे बैठे हुए, समझ में नहीं आ रहा है कि आखिरकार विपक्ष क्या कर रहा है।
ना, इस बात से मैं सहमत नहीं हूँ। सिवान सदर के राजद विधायक, बिहार सरकार के पूर्व मंत्री अवध बिहारी चौधरी जी इस प्रश्न को विधानसभा में भी उठाए हैं और बहुत जोर शोर से उठाए हैं। उसका फ्लाई का भी प्रश्न उठाए हैं, वो हैं, लेकिन चूंकि अभी आपका आचार संहिता है इसलिए विरोधी चाह कर भी धरना प्रदर्शन नहीं दे रहा है और सरकार बार बार कर रही कि हम बना रहे हैं, विपक्ष तो एकदम तादाद है कि वो बने। ऐसे विपक्ष और जो आप आरोप लगा रहे हैं उस आरोप से मैं सहमत नहीं हूँ। हाँ, सत्ता पक्ष के लोग तो अब जान गए हैं कि हमको अब रहना है सत्ता में, तो विकास हो चाहे ना हो उसे क्या मतलब है, इसलिए वो चुप है। लेकिन विपक्ष तो
तो क्या माना जाए कि प्रभुनाथ सिंह क्या प्रवक्ता हैं और प्रभुनाथ सिंह की भी एक अच्छी खासी पकड़ रही है, तो ऐसे में आप लोग सभी लोग मिल करके और इसका कुछ निदान निकलवाएंगे या फिर ऐसे ही सिर्फ राजनीति होती रहेगी?
आज भी प्रभुनाथ सिंह की पकड़ है और रणधीर सिंह की पकड़ है, उनके भाई केदारनाथ सिंह बनियापुर से विधायक हैं। हम लोग छिपा छिपा राजनीति नहीं करते हैं, डंका की चोट पर हम लोग नीतीश कुमार जी से मांग करते हैं कि अगर दो महीना के अंदर दाहा नदी पर पुल नहीं बनाइएगा तो हम लोग धरना प्रदर्शन राजद महागठबंधन की तरफ से वहाँ करेंगे और आपको मजबूर कर देंगे वहाँ आने के लिए।
अब थोड़ा सा बात कर लें कुशेश्वर स्थान और तारापुर की, क्या होने जा रहा है, क्या लग रहा है कि इस बार महागठबंधन बाजी मारेगा या फिर से जेडीयू के खाते में सीट जाएगी?
निश्चित रूप से राजद के जो प्रत्याशी हैं वहाँ वो चुनाव जीतेंगे, इसलिए कि साढ़े तीन साल के बाद सामाजिक न्याय के मसीहा लालू प्रसाद यादव जी दोनों क्षेत्र में प्रचार किए हैं। वहाँ हमारे पूर्व सांसद प्रभुनाथ सिंह के पुत्र रणधीर कुमार सिंह जी, आनंद मोहन जी के पुत्र चेतन आनंद जी भी कैंप किए हैं। वह बहुलता है, आप जान जाइए, और निश्चित रूप से राजद की वहाँ विधायक लोग बनेंगे।
तो यह माना जाए कि आने वाले वक्त में दाहा नदी पुल के लिए आप लोग आंदोलन करेंगे?
निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट। हम अभी जा रहे हैं सिवान, हम अपने जिला अध्यक्ष परमात्मा राम जी से और अवध बिहारी चौधरी से बात करेंगे, हम लोग महाधरना का कार्यक्रम बनाएंगे, निश्चित बनाएंगे और निश्चित दाहा नदी पर पुल बनेगा। और आपके एटीएम के प्रति मेरा शुभकामना है कि हमसे ही नहीं, सत्ता पक्ष और विपक्ष के जितने भी कार्यकर्ता नेता हैं उनकी आवाज़ को लीजिए कि आप ही हैं लोकतंत्र के चौथा स्तंभ, किस आवाज़ को आप नीतीश कुमार तक पहुंचा सकते हैं, वो आप बन सकता है और वहाँ के आप वासी भी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल आप देख सकते हैं किस तरीके से सुरेंद्र पांडे से बातचीत हुई। उन्होंने कहा कि अगर कोई निदान नहीं निकला तो हम लोग आंदोलन करेंगे। अवध बिहारी चौधरी से भी हमने बात किया, टुन्ना पांडे से भी कल बातचीत हुई। देखना होगा कि सभी लोग मिल करके इस पुल का निदान क्या निकालते हैं, यह अब आने वाला वक्त ही बताएगा। हमारे सहयोगी प्रभात के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, Basantpur, Siwan.